मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की जन आशीर्वाद यात्रा सत्रह सितंबर से शुरू हो गई। इस यात्रा का दारोमदार दो दिग्गज नेताओं नरेंद्र सिंह तोमर और स्मृति ईरानी ने संभाला। अब मंच भी स्मृति ईरानी को ही संभालना था। मंच से स्मृति ईरानी ताल ठोक ठोक कर भाषण सुनाती रहीं, चिल्ला चिल्ला कर CONGRESS को डरपोक और गीदड़ बताती रहीं। इसके साथ ही स्मृति ईरानी के इस VEDIO को BJP के नेताओं ने खूब शेयर किया, लेकिन वास्तविकता तो सामने निकलकर तब आई जब एबीपी news ने इनकी खबर चला दी। एबीपी news ने चलाया कि स्मृति ईरानी मंच से दहाड़ कर भाषण देती रही, लेकिन सामने खाली पड़ी रही कुर्सियां। अच्छा, एक बात तो यह भी है कि जिस मंच से चिल्ला चिल्ला कर स्मृति ईरानी CONGRESS को पत्रकारों से डरा हुआ बता रही थी, लेकिन वही पत्रकार स्मृति ईरानी की इस सभा का बहिष्कार कर दिए। कोई भी प्यारा पत्रकार इस सभा में नजर नहीं आया। आई तो नजर केवल खाली कुर्सियां। तो स्मृति जी, यह जरूरी नहीं कि हर बार चिल्लाने से कुर्सियां भर जाती हैं। स्मृति ईरानी को अमेठी की जीत और MODI जी की खास जर्रा नवाजियों ने घमंडी बना दिया था। उन्हें अपने आगे अब कोई भी नजर नहीं आता। यहाँ तक कि मंच से पत्रकारों को तिहाड़ी बोलने लगी थी। लेकिन दो हज़ार तेईस और चौबीस ने इनके घमंड को इस कदर तोड़ दिया कि इनको सपने में भी RAHUL बाबा दिखाई देने लगे। अब तो आलम यह है कि CONGRESS को डरपोक और गीदड़ कहने वाली स्मृति ईरानी RAHUL गांधी के मुस्कुरा देने से भी हिल जाती हैं। मध्य प्रदेश की जनता ने स्मृति ईरानी की रुदाली को सुनने से इनकार कर दिया। पत्रकारों ने ही स्मृति ईरानी की लंका लगा दी। रैली में खाली कुर्सियों के सामने स्मृति ईरानी का तेवर बता रहा है कि वह RAHUL गांधी से किस कदर डरी हुई हैं। वहीं दूसरी ओर RAHUL गांधी की रैली में लगभग पंद्रह लाख की अपार भीड़ उमड़ने लगी थी। खाली कुर्सियों को देखकर इतना कॉन्फिडेंस, इतना तेवर, भाई मानना पड़ेगा। एबीपी ने तो बुलंद आवाज में यह खबर चलाई, सारी पोल ही खोल दी। सत्रह तारीख को ईरानी जब मध्य प्रदेश गई थी तो RAHUL गांधी को सुनने पंद्रह लाख लोग आए, लेकिन स्मृति ईरानी की सभा की कुर्सियां खाली पड़ी रहीं।